गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट, माई नाम इस सुमिश सर्मा और आज हम पढ़ने जा रहे हैं लेसर ट्वांटीटू मेजर चैलेंजेस बिफोर दा वर्ल्ड लिस्ट के समुक प्रमुक चनौती है आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे कि what is environment, environment क्या होता है and how does it get polluted और ये किस प्रकार प्रदूसित होता है कैसे एक प्रदूसित बातावर्ण मानपता को प्रभाविश करता है what is the meaning of globalization and what are its bad effects globalization का अर्थ क्या होता है और इसके बुरे प्रभाव कौन-कौन से है what is terrorism, आतंग बात क्या है, why is it a threat to the world, ये बिस्ट के समझ खत्रा क्यों है so let's begin, बर्दूमान समय में सभी देश एक दूसरे पर निर्वर है वे एकाकी नहीं रह सकते, उनकी नीदियां अंतराश्टिय परिस्टितियों से निर्देशित वा प्रभाविद रहती है अनिक समझ्चा ऐसी है, जिनका सामना सभी देशों को समान लूप से करना पड़ता है ये समझ्चा बिश्व व्यापी है यदि कोई रास्ट इनके समाधान के लिए एकागी प्रयास करते हैं तो उसमें अधिक सफल नहीं हो पाएंगे इनका समाधान करने के लिए सभी देशों को सहीं कुरूप से प्रयास करना चाहिए तो अब हम देखते हैं कि इन्वार्यमेंट और परयावरण किसे कहते हैं इन्वार्यमेंट और परयावरण The word पर्यावरण is made up of two words परी धन आवरण पर्यावरण सब्द है दो सब्दों से मिलकर बना है परी और आवरण परी stands for all sides and आवरण means surrounding परी का अर्थ उताई चारोत दिसाओं से और आवरण का अर्थ उताई घेरे हुए अथार एककवर which surrounds us from all sides is called पर्यावरण और environment अथार वा आवरण जो हमें चारो और से घेरे हुए है उसे हम पर्यावरण या environment कहते हैं Environment is the mixture of several factors पर्यावरण अने कारों का शम्मित्रण है Any external force, substance और state that surrounds any creature and affects the life in any form is called factor कोई भी भारी बल, पदार्थ या परिस्ति जो किसी जीव को घेरे हुए हो तता उसके जीवर को किसी ना किसी रूप में प्रभावित करता हो कारक कहलाता है पर्यावरण में दो प्रकार के factors होते है पहला है organic factors जिसमें पेर पौदे, सभी जीव और insects आते हैं दूसरा है non-organic factors जिसमें water, mineral, soil, air और solar energy आते हैं बोद factors of environment are different from each other but are interlinked environment के ये दौनो factors एक दूसरे से अलग हैं लेकिन फिर भी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं In the natural condition, the life of a creature is not affected by a single factor but all the environmental factors together affect it प्राकर्टिक परिस्थितियों में जीव का जीवन किसी एक कारक से प्रवावित ना होकर समस्त पर्यावरणियें कारकों के योग से प्रवावित होता है These factors affecting the creature also leave an impact on each other ये कारक जीव को प्रवावित करने के साथ साथ परस पर एक दूसरे को भी प्रवावित करते हैं Thus, a balance is made on the earth, but various natural and man-made regions are imbalancing the environment and it pollutes our environment इस प्रकार प्रत्वी पर संतुरन बना रहता है परन्तु कई प्राकर्टिक एवा मानव निर्मित कारणों से प्रयावरण का संतुरन बिकट रहा है इसके कारण हमारा प्रयावरण प्रदूसित हो रहा है Such undesirable change occurring in the physical, chemical and organic property of air, water and soil which along with human beings damage the entire natural structure is called pollution बायू, जल, मिट्टी के बहुत एक राशायनिक वा जैवे गुलों में होने वाला ऐसा अवांचित परिवर्दन जो मनुष्ट के साथ ही संपूर परिवेश के प्राकरतिक तक्त्यों को हानी पूचता है प्रदूसर कहलाता है टाइप्स ऑफ पॉलूशन प्रदूसर के प्रकार पहला है वाटर पॉलूशन जल ही जीवर हैं प्रकरति ने मानव को सतही एवं भूविगर जल के रूप में असीमिज जल के बहंडार दिये हैं लेकिन मानव निरंतर अपनी क्रिया द्वारा जल्ब को प्रदूसित कर रहा है जल्ब प्रदूसर वह इस पी है जिसमें जल्ब के फिचकल, केमिकल एंड जैविक गुड़ों में नकरात्माग परिवेटन हो जाता है सता जल्ब माना समुदाय तता जी जन्टू वह बनस्पती जगत पर अपना हानिकारक प्रवाफ डालने लगते हैं अब दिखते हैं स्वोर्स से ऑफ वाटर पॉलूशन यानि जल्ब प्रदूसर को किस कारण या स्वोर्ट सब्से पहले नैच्रल सोर्टेज यानि की स्प्रा अखतिक पदार्ट वी जल्ब को प्रदूसर करते हैं इनमें विविन गैसे मिल्दा खनीच बनस्पती मिल्द जीव जन्तू आगी हैं प्रन्तू मिट्टी अपदन से भी जल्ब प्रदूसर होता है दूसरा है दूमन सोर्टेज यानि की मानस प्रोथ बरतमान समय में किर्यकला और है नंगरी करण कृषि कोद्दों की अमजित एवंधार में घTT विज्जियों के करण अनेक प्रिकार के प्रदूसर्ट जल को प्रदूसित करते हैं माना द्वारा जल प्रदूसर्ट के प्रमुक कारण नहीं रिखेते हैं पहला है एक्सक्रेटा यानि की मल The stool and urine emanating from residential and public toilets are directed into rivers and water resources यानि घरों से और public toilet से निकलने वाला मल और मूत्र ये direct नदी में ये किसी water resource में डाल दिया जाता है दूसरा है home waste यानि घरेलू अपमाजक Swaps and detergents are used in the cleaning of utensils at home and hotels Swap is washing store and cloth Swaps साबून और detergents का यूज घरों में या होटल में भर्तन साफ करने में इस्तमार किया जाता है इसके अलावा साबून का उप्योग श्रोर को और कपड़ों को साफ करने में भी किया जाता है जब ये गंदा पानी किसी water resource में पहुचता है तो उसको ये गंदा कर देता है किसरा कारण है इंडेस्ट्रियल वेश्ट यानि की पौद्द्यों कि अप्सिस्ट डिफेंड इंडेस्ट्रीज आज मेजर सोर्स ऑफ वाटर पॉलूशन बहुत साली बिविन जो उद्द्योग हैं वो जल पर दूसर के प्रमुप श्रोते हैं कि अब वाटर फ्लोइंग सॉम इंडेस्ट्री कंटेन लॉट ऑफ वैटल केमिकल सब्स्टेंट उद्द्योगों से निकले जल्म में अनिक घातक रसायनिक प्दात मिले होते हैं इस पॉलुटेड वाटर इस डारेक्टली फ्लोओं इंटु दरीवर पॉंट्स पॉंट्स यह जो पॉलुटेंट होते हैं यानि प्रदूसर्ण होते हैं वह नदी में यह पर तालाब में डारेक्टी छोड़ दिये जाते हैं देखते हैं एफेक्स ऑफ वाटर फॉलुशन जैनिकी जल्प्रदूसर्ण के प्रभाव वाटर पॉलुशन लिए वेरी देंजरस एफेक्ट और दूमन विंग्स मानव पर जल्प्रदूसर्ण का बहुत गातक प्रभाव पड़ता हैं डिजीज लाइक कॉलेरा दिसेंटरी फीवर जॉंदेश मलेरिया एटिसी और रिजल्स ऑफ वाटर पॉलुशन हैजा अतिश बुखार पेचिस पीलिया मलेरिया आधी रोक वाटर पॉलुशन के कारण उत्पन होते हैं मेजर्स टू चेक्ट वाटर पॉलुशन जल्प्रदूसर्ण को रोकने के उपाए पहला है बाई एवाइडिंग देफ्लो आफ केमिकल वेस्ट ऑफ इंडेस्ट्री एंडिटी व के रशाइन एवं गंदे अप्सिष्ट युक्त जर्को नदियों सागरों नहरों जीलों आदी में सीधे ना डाला जाए दूतरा है तु यूज दे एलेक्ट्रिक क्रेमेटोरियम तु बर्न देथ बॉड़ी शबो को जलाने के लिए बिद्दुस सब्दार ग्रहों का निर्मान किया जाना चाहिए तु टेक हैल्फ वॉलेंटरी बॉड़ी लाइक सुलव इंटरनेशनल तु स्टॉप पॉलूशन ओकरिंग दू दू फ्लो आफ एक्क्रेटा मल विसरजन से उत्पन होने वाले प्रदुसर को रोकने के लिए सुलव इंटरनेशनल जैसी स्टॉप से भी संस्ताव की मदद लेना चाहिए और देखने है एर पॉलूशन जानी की बायू का दूसर सभी जीवधारियों के जीवन के लिए बायू आवश्यक है बिना हवा के हमारा जीवन संबाव नहीं बायू मंदल में अनेक प्रकार की गैसे पाई जाती है जैसे ऑक्सिजन, कारवंड़य ऑक्साइड, नाइट्रोजन, आदी ये गैस एक निश्चित मात्रा पर अनुपात में पाई जाती है कैसों के इस अनुपात में थोड़ा सा भी परिवर्तन बायू मंदल की सम्पूर बिवस्ताव को प्रवावित करता है जिसका सीधा प्रवाव जीव जगत पर पड़ता है प्राकरतिक एवं मानवे कारोड से बायू के प्रदेसित होने की प्रिक्रिया बायू प्रदेसर कहलाती है अब देखते हैं दे कॉजस अफ एर पॉलूसर यानि बायू प्रदेसर के कारण तो पहला है नेच्रल कॉजस यानि की प्राकरतिक कारण बायू प्रदेसर प्राकरतिक कारण से भी होता है जैसे ज्वाला मुखी के फूटने पर उसमें से निकलने वाली गैसे, धुआ, कट्टान के टुकडे, राक आधी हवा में मिलकर पर दूसर फैलाते हैं दूसरा है man-made cause यानि मानव दिनर्वित करण Man-made causes of air pollution are following यानि मानव दिनर्वित जो करण है वो दिम लेकित है पहला है by transport यानि की बाहनों के दौरा वायू प्रदूसर का सबसे बड़ा कारण बाहनों से निकलने वाला धुआ है इस धुए में विफिन प्रकार की जहरीले गैसे होती है जो वायू को प्रदूसित करती है दूसरा है by industry यानि उद्ध्योगों द्वारा उद्ध्योगों की चिम्नियों से निकलने वाली अनेक बिसेली गैसे chemical fertilizer कारख्वान द्वारा छोड़े जाने वाले pollutant जैसे ammonia, hydrocarbon आधी के कारण भी बायू प्रदूसित होती है तीसरा है by household works यानि गरेलू कार्यों द्वारा गरेलू कार्यों के जैसे बोजन पकाना, पानी गरम करना आधी में कोईला, लगड़ी, मिट्टी का तेल, क्रिसी अफसेश पदार तो आधी का शूल की रूप में उप्योग किया जाता है इनके जलाने से उत्पन धुआ बायू को प्रदूसित करता है Effects of Air Pollution यानि बायू प्रदूसर के प्रभाब बायू प्रदूसर का सरवालिक प्रभाब मनुष के एस्पारेटरी सिस्टम पर पड़ता है बायू प्रदूसित बायू के कारण स्वास संबंदी बिविन रोग जैसे अस्त्मा, तैपेदिक, फैपडो का कैंसर आधी हो जाते हैं मेज़र्स टू चेक एर पॉलुशन यFil प्रदूसर को रोकने के उपाय बायू प्रदूसर आज एक भीषधर समस्या बन चुकी है सुद्ध बायू के अभाव में मानलव जीवन असमबव है अता वायू पर दूसरों को रोकने के लिए हमें निमने के तुपाय करने चाहिए इसमें नमबर एक है Construction of chimney in plants should be very high and to be inspected by pollution control board यानि जो उद्योग होते हैं उनमें चिमनियां बहुत उचाई पर बनाना चाहिए और pollution control board के द्वारा उनका निरिक्षण करना चाहिए To ban the use of raw coal and food as fuel कच्चा कोईला और लकड़े का इसमाल इधन के रूप में नहीं करना चाहिए To close the open sewage यानि खुले sewage आदियो को बंद किया जाना चाहिए To try to make the people aware and deforestation be checked जन मानस में जागरुता लाई जाए चाहिए चाहिए बनों को काटने से रोका जाए Effective law should be enacted यानि कि प्रभावी कानून बनाए जाए Next is noise pollution यानि कि धोनी प्रदूसर शोर एक अवांचित धोनी है जो मनुष्ट के कानों को अप्रिये महसूस होता है अधिक सोर के कारण मानसिक तनाव बढ़ता है फल सोरू बेविन प्रकार के रोग जनम लेते हैं उप्त प्रदूसर के नियंतर के लिए लोगों में जागरुकता और शक्रिय भागिदारी आवशक है Next is globalization यानि कि बैश्वी करण The word globalization means involvement of all nations of the world यानि globalization बैश्वी करण का अर्थ है सभी देशों का एक साथ भागिदारी करना If we think about the process of globalization we find that raw materials come from one nation and technique and know how to make goods raw from materials is provided by another country बैश्वी करण के निर्मार की प्रक्रिया पर यदि हम विचार करें तो पाएंगे कि कच्चा माल किसी एक देश में मिलता है इस कच्चे माल से वस्तू को बनाने के तक्नीक और ग्यान किसी दूसरे देश के पास होता है तथा कच्चे माल और तक्नीक का प्रयोग कर उत्पादन किसी तीसे देश में होता है इस प्रकार के जो प्रोडक्ट है बहुत सारे देशों में भेजे जाते हैं इस प्रकार जो हम बस्तू खरीदते हैं उस बस्तू के निर्माण में कई देशों का सयोग रहता है बिश्व के बिविन देशों में रहने वाले लोगों की पारस पर एक निर्वरता केवल उत्पादित बस्तू तक सीमित नहीं है अपे तू पर एक दूसरे से सिक्षा, कला, साहित, तक्नीक, विग्यान, आदि छेत्रों में भी एक दूसरे पर निर्वर है देशों और लोगों के बीच ब्यापार, पुंजी निवेश, यात्रा, टूरियरिजम, खेलकून और अन्य प्रकार के माद्यमों से भी विविन अंतरक्रिया होती है ये वैश्वी करण के परिचायक है बैश्वी करण की परिकरिया में एक देश दूसरे देश पर परस्वर निर्वर हो जाते हैं और लोगों की बीच की दूरिया घट जाती हैं एक देश अपने विकास के लिए अन्य देशों पर निर्वर रहने लगता है Thus, this is the global centralization system इस प्रकार पूरबिश में एक कैंजरी विवस्ता का होना बैश्वी करण है The trade forces will act in domestic market Their expansion beyond national limit is called globalization घरेलू बाजारों में जो बाजार सक्तियां किरिया करती हैं उन्हें राष्टे सीमाओं के बाहर विस्ता ही बैश्वी करण है The benefits of globalization यानि कि वैश्वी करण के लाख Flow of capital increased through globalization यानि globalization से जो capital का flow होता है यानि पुंजी का जो flow होता है वो बढ़ता है Increase in the international production अंतराश्टिय उत्पादन में ब्रद्धी होती है तीसरा है the growth of international corporation and competition अंतराश्टिय सायोग और प्रत्योगिता का विकास होता है The multinational companies have a vital role in globalization बैश्वी करण में बहुराश्टिय कंपनियों की मेंतपूर भूमिगा है The multinational companies are such companies which trade in many countries बहुराश्टिय कंपनियों वे कंपनियों होती है इनका कारवार एक देश से अधिक कई देशों में होता है Many multinational companies are successfully worked